कई बार अंजाने में आपके फोन से कई जरूरी आप डेलीट हो जाते हैं अगर हम WhatsApp की बात करें तो WhatsApp में आपके सिर्फ ना कॉं्न्टैक होते हैं बल्कि कई जूरूरी मैसेजेज भी होते हैं अगर सोची है कि गल्ती से आपने अपने WhatsApp को डेलीट कर दिया उपर से आपने उन messages का backup भी न दिया हो तो क्या करेंगे आप आपके इसी problem के solution के लिए हम आये हैं नमस्कार मैं हूँ जोईता और आप देख रहे हैं लोकमत News Hindi Tech Shala हाज कि हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अगर आपने गलती से WhatsApp को delete कर दिया है तो अपने पुराने चैट को किस तरह से recover करें दरसर WhatsApp को reinstall करने पर आप आप से पूछता है restore your message history यानि कि WhatsApp आप से पूछता है कि क्या आप अपने पुराने चैट को restore करना चाहते हैं लेकिन इसमें कुछ शर्ते हैं बता दे कि WhatsApp आपके सिर्फ साथ दिनों तक की चैट हिस्ट्री को save करता है ऐसे में अगर आप साथ दिन से ज्यादा की चैट हिस्ट्री पाना चाहते हैं तो आपको ये तरीका अपनाना होगा इस तरह से आप अपने मन्चाहे दिन का चैट बैकप कर सकते हैं अपने फोन के SD कार्ड में WhatsApp का बैकप बना ले SD कार्ड में आपको WhatsApp के बनाए बैकप में SD कार्ड स्लाश वाट्साप स्लाश डाटाबेस पर जाना होगा जहां आपको कई फाइल्स दिखेंगी यहां आपको messagestore.db.cryp फाइल सर्च करनी होगी messagestore.db.cryp फाइल मिलने के बाद इसे messagestore.db.cryptold नाम से रिनेम कर दे अब आपको डाटाबेस में तारीक या महिनी के आधार पर अपनी उस फाइल को चुनना होगा जिसका बैकप आप पाना चाहते हैं फाइल को सिलेक्ट करके इसे दुबारा messagestore.db.crypt नाम से रिनेम कर दे इस प्रक्रिया के बाद अपने microSD कार्ट को वापस फोन में लगा दे WhatsApp को अनिंस्टॉल करके वापस इंस्टॉल करे इस पूरी प्रक्रिया के बाद आप साथ दिन या उससे पहले की भी चैट हिस्टी को आसानी से रिकवर कर सकते हैं देर जुनिया की तमाम खबरों को जाननी के लिए जुड़े रहे लोकमतnews.in से